तो बेसिकली प्रिंगल्स पोटैटो फ्लेक्स और कॉर्नफ्लावर के मिक्सचर से बनता है और उसमें बहुत बार राइस फ्लावर भी ऐड किया जाता है अलग अलग वैरायटी में यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर हम इंस्टेंट मैश पोटैटो यूज़ करने वाले हैं। तो ये इस तरीके से दिखता है, इसको हम पाउडर फॉर्म में लाने वाले हैं। तो इसमें कॉर्नफ्लावर डाल दिया है और राइस फ्लावर डाल दिया है, इसको पीस लिया है। अब इसका हम एक डो बना लेंगे। तो इसका एकदम सॉफ्ट डो बनाना है हमें, ज़्यादा स्टिफ मत बनाइएगा वरना वो रोल ही नहीं होगा, यानी कि पतला रोल नहीं होगा। पतला रोल नहीं होगा तो वो पूरी बन जाएगा। इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और इसको एक बार मिक्स कर लेंगे। अब एक प्लास्टिक की शीट पे इस तरीके से राइस फ्लावर मैंने छिड़क दिया है ताकि ये जो डो है वो चिपके ना। तो ये राइस फ्लावर जब तक रहेगा तब तक ये डो इजीली बढ़ता जाएगा। राइस फ्लावर अगर कम होगा तो डो बढ़ेगा नहीं। तो जब आपको लगे कि डो बढ़ नहीं रहा है तो आप शीट खोल के फिर से इसके ऊपर राइस फ्लावर छिड़किएगा, ये इजीली रोल आउट हो जाएगा। बीच में से कहीं से फट जाए तो वो भी आप जॉइन करके फिर से प्लास्टिक की शीट के बीच में दबा के इसे रोल आउट कीजिएगा, ये इजीली रोल आउट हो जाएगा। अब मैं दूसरी तरफ भी इसे रोल आउट करके इसके ऊपर राइस फ्लावर लगा दूंगी ताकि जो डो है वो प्लास्टिक की शीट से अलग हो जाए और हम इसको इजीली कटर से निकाल पाए। अब हम प्रिंगल्स के साइज़ का कटर लेके इसे कट कर लेंगे। अब इसको एकदम लो फ्लेम पे हमें तलना है, नहीं तो ये पूरी की तरह फूल जाएगा और ये ठीक से प्रिंगल्स की तरह नहीं दिखेगा, डार्क हो जाएगा। ज़रा सा भी आपने तेल को तेज़ कर दिया तो ये कलर चेंज कर देगा। तो बहुत ही क्रिस्पी बनता है और अगर आप चाहिए तो आप जो मैश पोटैटोज़ की मात्रा है वो बढ़ा सकते हो और जो राइस फ्लावर की मात्रा है वो कम कर सकते हो। हमने यहाँ पर दोनों इक्वल क्वांटिटी में लिए हैं। तो ये देखिए एकदम वाइट प्रिंगल्स रेडी है। इसके ऊपर आप अपनी मनचाही सीजनिंग डाल सकते हो। ऐसे ही धीमी धीमी आंच पे हमें इसे तलना है। अगर आपको एकदम फ्लैट चाहिए तो आप हल्का हल्का प्रेस कर सकते हो बीच बीच में इसको सीधा रखने के लिए। तो ये एकदम से शेप पकड़ लेगा आप जैसे भी इसको रखोगे तो। तो ये तैयार है, बहुत इजीली बन जाते हैं। और ये देखिए ऊपर जो डॉट डॉट आए हैं वो पोटैटो फ्लेक्स की वजह से आए हैं। तो यहाँ पर मैं बता दूँ आपको, मैंने पोटैटो फ्लेक्स ही यूज़ किए हैं, उसको पाउडर किया है। आप पोटैटो फ्लोर को यूज़ मत कीजिएगा, मुझे अच्छे रिज़ल्ट नहीं मिले थे। तो तो आप भी चाहे ज़रूर इसे बनाइएगा, होममेड प्रिंगल्स है और इसको अपनी मनचाही सीजनिंग के साथ एंजॉय कीजिएगा।